नमस्कार बच्चों, आज हम कक्षा 10 एक्सरसाइज 8.2 के पहले प्रश्न का तीसरा भाग करने जा रहे हैं। आशा करता हूँ आपको अब तक त्रिकोणमितीय अनुपात, जो विशिष्ट कोणों के त्रिकोणमितीय अनुपात हैं, वह वाला वीडियो अच्छे से समझ आया होगा और आप टेबल को स्वयं बना पाए होंगे। उसके बाद ही इन प्रश्नों को बच्चों करने का फायदा है। तो आइए देखते हैं। प्रश्न है cos 45 बटा secant 30 plus cosecant 30, हमें इसका मान ज्ञात करना है। तो बच्चों इसके लिए हमें टेबल की आवश्यकता होगी। देखिए सबसे पहले है cos 45, तो मैं आपको दिखा देता हूं। यह है cos 45। cos 45 का जो मान है वह है एक बटा रूट दो। तो cos 45 की जगह हम लिख देंगे एक बटा रूट दो। उसके बाद यह बड़े वाला भाग, ये वाला, इसके बाद है सीकेंट 30। तो देखिए बच्चों यह है सीकेंट, यह है 30, ये देखिए यह है 30। तो सीकेंट 30 का वैल्यू है टू अपॉन रूट थ्री। तो सीकेंट 30 की जगह हम लिखेंगे दो बटा रूट तीन प्लस कोसीकेंट 30। तो आइए हम टेबल में कोसीकेंट 30 देख लें। यह है कोसीकेंट 30, जो कि जिसका मान है दो, जिसकी वैल्यू कितनी आई है दो। तो बच्चों देखिए यदि इसके नीचे कुछ भी नहीं है तो है एक। अब हम इसे आगे हल करते हैं। यह बड़े वाली भाग हो गई, ऊपर है एक बटा रूट दो, इसके साथ तो कुछ हल करने के लिए प्लस माइनस है ही नहीं, तो इसको ऐसे ही उतारना पड़ेगा। नीचे देखिए क्या है, दो बटा रूट तीन प्लस दो बटा एक, रूट तीन और एक का जो लघुत्तम आएगा वह आएगा रूट तीन और एक भाग आ जाएगी। रूट तीन को रूट तीन से भाग करेंगे तो हमें प्राप्त होगा एक, एक को दो से गुना कर देंगे तो हमें प्राप्त हो जाएगा दो, प्लस रूट तीन को जब एक से भाग करेंगे तो हमें प्राप्त होगा रूट तीन, रूट तीन को ऊपर दो से गुना कर देंगे तो हमें प्राप्त हो जाएगा दो रूट तीन। तो आइए हम इसे आगे हल करें। एक बटा रूट दो इस भाग की जगह बन जाएगा गुना, अगली लाइन में यह हो जाएगी उल्टी संख्या हो जाएगी, यह इसका व्युत्क्रम ले लेंगे। तो रूट तीन अभी नीचे था, अब पहुँच गया है ऊपर, बटा नीचे आ गया है दो प्लस दो रूट तीन, दो प्लस दो रूट तीन आ गया है। आइए देखते हैं, तो बच्चों, यहाँ से हमें प्राप्त होगा रूट तीन गुना एक, रूट तीन बटा रूट दो गुना दो प्लस रूट तीन। ये हमें इसे प्राप्त हुआ है। यहाँ पर एक दो भी था, क्योंकि दो प्लस दो रूट तीन था तो यहाँ पे दो भी आएगा। तो देखिए बच्चों, इसमें से ये है रूट तीन बटा, यहाँ भी दो है, यहाँ भी दो है तो हम दो को कॉमन ले लेते हैं और रूट दो इसके साथ है। तो ब्रैकेट के अंदर दो बाहर चला गया कॉमन तो बाकी बच गया एक प्लस दो रूट तीन में से दो बाहर चला गया तो बाकी रह गया रूट तीन। अब हमें इसको करना है रैशनलाइज, यानी कि परिमेयकरण इसका करना है, क्योंकि हमें पता है कि हम उत्तर में नीचे रूट नहीं छोड़ सकते। तो परिमेयकरण कैसे करना है ये आपने नौवीं कक्षा में पढ़ा था। देखिए, दो रूट दो को ऐसे ही रहने दीजिए। <clears throat> यह एक प्लस रूट तीन, इसका परिमेयकरण करने के लिए इसे ऊपर एक माइनस रूट तीन से और नीचे भी एक माइनस रूट तीन से गुना करना होगा। तो देखिए, रूट तीन गुना एक हो गया, रूट तीन माइनस रूट तीन को रूट तीन से गुना करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा तीन बटा नीचे है दो रूट दो और वन प्लस रूट तीन into one minus root तीन, ये हो गया a plus b into a minus b, यानी कि ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर। तो इससे हमारे पास आ जाएगा रूट तीन माइनस तीन बटा दो रूट दो, ये ऐसे ही रहेगा साथ में, और यहाँ से आ गया वन का स्क्वायर होता है वन माइनस और रूट तीन का स्क्वायर हो जाएगा तीन। तो देखिए बच्चों, रूट तीन माइनस तीन बटा यह दो रूट दो गुना प्लस माइनस माइनस तीन में से एक निकाला दो और साइन बड़ी रकम का, तो ये हो जाएगा माइनस दो। अब उत्तर में अभी भी एक रूट है, इसे यदि हमने रैशनलाइज करना है तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, इसमें से माइनस कॉमन लेंगे। माइनस कॉमन लेते ही बन जाएगा माइनस रूट तीन प्लस तीन, यानी कि तीन माइनस रूट तीन। आप समझे, मैंने माइनस कॉमन लिया ताकि इन दोनों के साइन चेंज हो जाए, ताकि नीचे जो माइनस है उससे ये माइनस कट जाए। दो दूनी हो जाएगा चार, बाकी बच गया रूट दो। इसको परिमेय करने के लिए रूट दो से ऊपर और रूट दो से नीचे गुना कर देंगे, और साथ में इसके है माइनस। अब ये माइनस से माइनस कट गया, तो हमारे पास आ गया रूट दो इंटू तीन माइनस रूट तीन बटा चार गुना रूट दो गुना रूट दो होता है दो। तो अंत में हमारे पास जो उत्तर आएगा वह आएगा रूट दो, इसे यदि तीन से गुना कर देंगे तो आ जाएगा तीन रूट दो माइनस रूट दो को रूट दो से गुना करेंगे, रूट तीन से गुना करेंगे तो आ जाएगा रूट छह बटा चार दूनी हो जाएगा आठ। तो ये हमारा उत्तर है। आप सोचोगे बच्चों की प्रश्न तो यही हल हो गया था, तो यहां तक क्यों आए? क्योंकि हमने क्योंकि हमने परिमेय करना था अपने हर को, इसलिए हमें इतना सब करना पड़ा है। तो आशा करता हूं आपको यह वीडियो बहुत अच्छे से समझ आया होगा। हम जानते हैं कि ये थोड़ा सा जटिल था, थोड़ा सा कठिन था, लेकिन यदि आप स्टेप बाय स्टेप इसको देखेंगे तो यह आपको अवश्य ही समझ आएगा। कहीं से भी आपको यह वीडियो ना समझ आया हो तो आप थोड़ा सा वीडियो को रिवाइंड करके दोबारा देख सकते हैं और उसे अच्छे से समझ सकते हैं। इस प्रश्नावली के बाकी वीडियोस को देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके वहां पर आप अन्य वीडियोस को देख सकते हैं और उन्हें समझ भी सकते हैं। धन्यवाद बच्चों।